नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल एजुकिसन क्लासस रामो में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो हमारा यूथ कंप्रिटिशन टाइम्स जो प्राइमरी सूर्ट पर्टेट साज का ध्यापक में प्रयारणे समाजी का दे मैंने एक टॉपिक दिया गया है उसे में हम आपको आज का हमारा टॉपिक होगा लेशन नम्मर छटमा और वो होगा जीव यूव प्राकिरतिक सम्पदा इससे पहले हमने पांच टॉपिक कर चुके हैं गर आप उनकी वीडियो नहीं देखे होंगे तो आप जरूर समझ चाते हैं तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करेगा शेर करेगा सब्सक्राइब करेगा तो चले दोस्त आज का हमारा टॉपिक होगा चटमा और जीव प्राकिरतिक सम्पता प्रामेरी सुपर्टेट के लिए काफी महत्तपुन है जरूर इस वीडियो को देखेगा वीडियो को लाइक करेगा सेर करेगा तो चले दोस्त सीदे चलते हैं अपने प्रश्ण नमर पहले पर और प्रश्ण नमर पहला करा कि हमारे देश का राष्टी पसु कौन है काफी सरल प्रश्ण है हमारे देश का राष्टी पसु कौन है वो पसु है आप सन नम्मर ए बाग होता है सेर्फ मज जाईएगा एवाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा देखे इस पर थिवरी दिया गया है कि हमारे देश का राष्टी पसु बाग है भारत में सन 1972 में बाग को राष्टी पसु गोसित किया गया था सन 1973 में बागों के शमरदन के उदिस से बाग परियुजना भी आरंब की गई थे ठीक तो एवाला विकल्प उसका सही हो जाएगा प्रश्ट नमर दूसरा भारत में एस याई सेर कहां पाय जाते हैं भारत में एस याई सेर जो है कहां आपको पाय जाते हैं वो आपको बताना है चलिए आपको मैं राश्टी उद्दान का नाम भी बताता हूँ गीर राश्टी उद्द्द अब ऐसे प्रश्ट् ant कि स्राजी में हम तो गुजरात में हैं और बिकब हमारा सही हो जाएगा कांसा डी भाला बिकल्प ग याई शेर केवल गुजराट के गिर जंगलों में पाय जाते हैं प्रश्ट्च नम तो यह वाला बिकल्प जो है पूचा जाता है ध्यान रखेगा प्रतेक वर्स अक्टूबर मा का पहला सप्ता एक से साथ अक्टूबर वन जीव शप्ता के रूप में मनाया जाता है प्रस नमर चौथा है कि एक शिंग गेंडे के लिए प्रसिद्ध काजी रंगा राष्टी उद्यान किस राज्ज में है काफी अच्छा प्रस्ण सरल प्रस्ण और सी वाला बिकल्प सही हो जाएगा असम में जो है काजी रंगा राष्टी उद्यान इस्तित है सी वाला विकल्प जो है सही हो जागा और वह एक शिंग वाले गेंडे के लिए प्रसिद है राष्टी उद्यान जो असम के जो हरट जीले में इस्तित है ये भी ध्यान रखेगा प्रस्ट नमर पांच भारत का कौन सा राष्टी उद्यान हंगुल मिर्गी के लिए प्रसिद है कौन सा राष्टी उद्यान है इंपोर्टेट प्रस्ट है हंगुल मिर्गी के लिए कौन सा राष्टी उद्यान प्रसिद है वो आपको बताना है, विकल्प आपके सामने है, कौन सा राष्टी उद्यान है, तो जम्मु कस्मीर का कौन सा दाचिंग्राम राष्टी उद्यान, सी वाला विकल्प जो है, सही हो जाएगा, दाचिंग्राम राष्टी उद्यान जो है, हंगुल मिर्गी के लिए परसिद्य प्रश्ट नमर चटवा है कि प्राकृतिक संपता है प्राकृतिक संपता क्या है वह आपको बताना है बिकल्प आपके सामने है प्राकृतिक संपता क्या है जल संपता वाई संपता मिर्दा संपता यूप्यूक्त सभी प्राकृतिक संपता की बात करतें सभी प्राकृतिक प्रकृति द्वारा अनेक संपति प्रदान की गई है जिसमें से कुछ प्रमुख निम लेकिते जल संपता वाई संपता वन संपता मिर्दा संपता खनी संपता यह सब प्राकृतिक संपता है प्रश्ट नमर साथ लोहा कोईला तांबा पत्थर आदि के अंतरगत आते हैं यह क हाभ आगे बिकल्ब है मृधा संपदा के और उप्युक्त सभी तो ये किसके अंतरगत आएंगे वह आपको बताना है लोहा कोइला तामभा और पत्थर तो किसके प्राकृतिक गैस क्या है यह आपको बताना है क्या है विकल्प आपके सामने हैं प्राकृतिक रूप में मिलते हैं तो हमारा बिकल्प एवाला ही सही हो जाएगा कोईला प्राकृतिक गैस खजनी संपदा के अंदर गाता आते हैं इसे जीवास में इंदन भी करते हैं क्योंकि यह निर्माड पादप जन्तूं के और सेसों से प्रिथमी के नीचे होता है प्रश्न नम्मर नव जल संसाधनों में भारत का करें तो वह है तीसरा स्थान से वाला विकल्पिस का सही हो जाएगा प्रस दो कि भारत के विसी में तीसरा स्थान ज़ल का मानमजीवन में तो है प्रस्ट नमर दस है कि प्रिधिमी के उपरी सत्व को कहते हैं तो प्रिधिमी के उपरी सत्व को क्या कहते हैं वह आपको बताना है तो प्रिधिमी के उपरी सत्व को क्या कहते हैं तो दीखें आपको बता देते हैं प्रिधिमी की उपरी सत्व को क्या कह सकते हैं बूह प्रिश्ट वूह क्रश्ट यह भी कह जाता है ठीक लेकिन यहां पर वह बिकल्प में दिया ही नहीं गया तो प्रितिमी के उपरी सत्रों को हम मिर्दा संपदा मिट्टी वाले भाग को कहते हैं तो बी वाला विकल्फ हमारा सई हो जाएगा पृतिमी के उपरिसतों को मिर्दा संपदा मिट्टी कहते हैं वनुके कटाव अतितिक वर्सायं पसुं की नियंत्रित चरायादी से इसका हांस होता है मिर्दा संपदा मिट्टी है वनुकी ृकहाा पृतिक नरॉरह से अपने ही यूपी के बूलंद सहर में इस्ति थे बी वाला बिकल्प जो है सही हो जाएगा बुलंद सहर में इस्ति थे गंदान नदी के किनारे नरवडा ध्यान नखेगा यूपी में है प्रश्ट नम्मर बार नल कूपोद्वारा सारवदिक सिचाई किस राजी में होती है वो आपको बताना है नल कूपोद्वारा सारवदिक सिचाई किस राजी में होती है तो नल कूपोद्वारा सारवदिक सिचाई की बात करें तो वो उतर प्रदेश में होता है बी वाला बिकल्प जो है पारा का सही हो जाएगा इंपोर्टेंट पॉइंट है ध्यान रखिए गया सभी नल कूपोद स्टापित किया है वह कहां पर आपको.. बताना है.. ऐसे अप टRIS देखर सब्सक्राइब.. सबसे जादा तंपरेचर कहां पर डालती है तो राजस्थान में यह वाला विकल्प आपका सही हो जाएगा ऐसे आप ट्रिक जूड़कर याद करेंगे तो आसान हो जाता है अब सेटिलाइट से भी देखेंगे तो वहां पर काफी सरूर जाके प्लांट देखेंगे राजस्थान में लगाये हुए हैं तो उसका सी वाला भी गल्प सही हो जागा प्रश्ण नमर अब आ जाते हैं चब्दापर प्रस्ण नमर 14 कारा कche उत्तर प्रदेश में तेल सोधक खाना है उत्तर प्रदेश में तेल उत्तर कि प्रस्ट नम्मर आव आजाते हैं 15 प्रस्ट नमर 15 का रहा है कि राष्टी वन नीती के नुसार परयवाण की दिश्टी से देश में कम से कम कितने प्रतिसद शेत पर वनों का आवश्यक अनावरण आवश्यक है कितने प्रतिसद हिस्दे पर होना चाहिए जो है वन वह आप काल की स्तिती में कितने प्रतिसत जो है है वन वह आप हमें बता दीजिए प्रशन आप से हम पूछ रहे हैं कितने प्रतिसत पर वन है तो तेईस पॉइंट लगबग छे साथ के आसपास पर वन इस समय है प्रश्च नमर सी विकल्प उत्तर सही हो जागा राष्टी वन निती क विकल्प सही हो जाएगा वन निती की गोष्णा किस वर्स की गई थी वह आपको बताना है तो राष्टी वन निती किस वर्स आई थी वो 16 का विकल्प हमारा सी वाला विकल्प सही हो जाएगा 1988 में आई थी वन निती राष्टी वन निती तो इस चीज को ध्यान रखिएगा किंद सरकार द्वारा वन निती 22 को वर्स उनिचान ठानवें में सुधिक अगर नई वन निती की घोष्णा किया गया था प्रश्ण नमर 17 भारती वन सरवेक्षण विभाग का मुख्याले कहां इसती थे वो आपको बताना इंपूटेट प्रश्ण है यह पूछा जाता है भारती वन सरवेक्षण विभाग क का मुख्याले कहां इसती थे प्रश्ण नमर 17 कर रहा है तो कहां परिस्ती थे उत्राखंड के दिहरा दून में इसती थे ध्यान रखेगा बी वाला बिगल्प इसका सही हो जाएगा प्रश्ण नमर 18 भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहां इसती थे यह भी इंपूर्टेंट प्रश्ण है भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहां इसती थे वो आपको बताना है प्रश्ण नमर 18 कर रहा है तो यह कहां परिस्ती थे वन अनुसंधान संस्थान तो यह भी जो है उत्राखंड के द्यारा दून में है इस्तित है सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा प्रश्च नम्मर अब आ जाते हैं 19 और राष्टी पर्यावन सोधसंस्कान जिको सौट फान में नीरी कहा जाता है यह कहां परिस्तित है यह तो अति महत्पून प्रश्च नहें इसको काठ बाहन लिजिएगा दिमाग में तो यह हमारे नागपूर में स्तित इसका बी वाला विकल्प जो है सई हो जागा नाग पूग में नेरी न से नाग न से नेरी ऐसे ट्रिक से जोड़ लेजिए गा राष्टी पर्यावरण सोसन स्थान के स्थापन उने सुच्छोवतर में नागपुर महराष्ट में की गई थी इसका मुख्य उद्धे सरकार को पर्यावरण विज्यानियों शोट से समंदित सुझाव देने हैं प्रश्ट नमर 20 भारत में विच्छा रोपन उत्सव जिसे वन महसो के नाम से जाना जाता है के जैनम दाता कौन है यह यूपी टेट में तक कई बार प्रश्ट पूचा है मैं तो देखा हूं इसको आपको बताना है कि इसमें से किसने वन महसो की सुरुआत किया था तो ना देससे फ्रति जुलाई माँ में परथम सप्ता ओन महसो के niż मुनाटा है जाता है यह लन का प्रथम सप्ता воды होता है ये तो आदी ही सिंदे। इसे में प्रश्ण नमर 21 प्रश्ण नमर 21 करा की प्छिमी हिमालय संषाधन प्रदेश की प्रमुख शंषण कौन है। संसाधन प्रदेश के प्रमुक संसाधन कौन से है वह आपको बताना है पंक्र हिमाले में प्रवतमाला भारत के उत्तर से में चोटी में उची चोटियों की एक स्रिंखला से बदती है इसका पच्छमी मारदांद कच्छमीर घाटी उत्तर प्रदेश से उत्तरा खंड विश्थित है वन पच्छमी हिमाले संसाधन के प्रदेश में पाय जाने वाले प्रमुक संसाधन है तो यह पॉइंट द्यान राज्य में है वह आपको बताना है राज्य पूछ रहा है शार्वदिक वन छेत्र इंपोटेंट प्रश्ण है तो किस राज्य में है तो वह मध्य प्रदेश में है यह वाला बिकल्प जो इसका सई हो जाएगा वन मंत्राले के अधिन कार्यकत भारती वन सब्सक्रशन वर् 148 वर्ग केमी वन चेत्र के साथ अरुडांचल प्रदेश दूसरे अस्थान पर 36 गड़ तीसरे अस्थान पर है प्रश्ण नमर तेज़ प्रश्ण नमर तेज़ करा कि किस राज्य में कुछ भगवलिक चेत्र में सबसे कौम भाग पर वनों का विस्तार पाया जाता है किस तो किस राजी में बाय जाता है प्रश्ण नमर तेज का उत्तर आपको बताना है तो देखे सबसे ज़यता करसी कहां होती है गेहूं का उत्पादन पंजाब में प्रतिविक्ति के हिसाब से इस तरह से हम सी वाले विगल्प के साथ जाएंगे वहां पर जो है वनों का प्रतिसत में सबसे कम वाला भागों का वन विस्तित है प्रस नमर 24 कि इस राजी में वनों का सरवच प्रतिसत है अब यहां देखे प्रतिसत पूछ दिया तब हमारा विकल्प चेंज हो जाता है और वह हम किसके साथ जाएंगे तो मीजूरव के साथ जाएंगे सी वाला भिकल्प जोएंगे हो जाएगा प्रतिसत के हिसाब से प्रतिसत के दिशी से सारवदीक वन चेतर मीजूरव में दूसरे अस्थान पर लक्ष दीप का नाम आता है यह भी ध्यान नखिये गा प्रशन नमर 25 देश के सारवदीक चेतर पर किस प्रकार के वन पाय जाते हैं वो आपको बताना है तो देश के सारवदीक चेतर फल पर किस प्रकार के वन पाय जाते हैं वो आपको बताना है 25 नमर प्रशन का और वो उस पर किस ने तो हमारे देश में क्या ज्यादा तर जो ह तो एक उसका क्योंट से बीकल्ब के साथ जाएंगे उष्ण आद्र उष्ण आध्र पतजड़्न वाले वन जो हमारे चित फल पसबसे जाद पाए जाते हैं प्रश डी है कि उश्राद्र पतजडवन भुमद्य रेखा के दोनों और भुम महादीपी भागों में पांस से लेकर 30 डीगरी उत्री तथा दचनी गुलारदुम के मद्य फैले हैं ग्रिश्म रीतु में ये वन अपनी पत्यां गिरा देते हैं इसलिए इने उश्रांद्र पतजडवन कहा जाता है उश्रांद्र पतजडवन भारत के सार्वदिक भागों में पाया जाते हैं इसका विस्तार उत्तर पच्छिमी में पंजाब हरियाना से लेकर मद्य प्रदेश महाराष्ट अंदरप्रदेश करनाटक तमिलाडू राज्यू में पाया जाता है प्रश्ट नम्मर 26 दलदली अथवा जुआर भाटा चेतरों में पाया जाने वाले वनों को क्या कहते हैं या क्या कहलाता है तो ऐसे वनों को हम क्या कहते हैं मैं ग्रूवन कहते हैं यह वाला बिकल्प जो है 26 का सही हो जाएगा जो दल्दली और जो आरपाटा वाले छित्रों में पाए जाते हैं जह सिस्व वाई चै़ा अगे चलते हैं थे रिटा बात लेखा गया है परस्ण नमर 27 भारत के मैग्रव वन असपति का सारफदिक विस्तार किस राजी में पाया जाते हैं वह आपको बताना है प्रस्ट नमेर 27 का तो किस राजी में सबसे जादा पाए जाएंगे तो वो पाए जाएंगे हमारे हम च्चिम बंगाल छीतर बारत की थ्यान नखिएगा प्रश्ण नमर 28 भारत में चंदन की लकड़ी के वन सबसे अधिक कहां पाया जाते हैं तो किस राजी में पाया जाते हैं तो हमें देखे यह जो वन है न दच्छिड भारत में मिलते हैं अब दच्छिड मारत में कई पहाड़ियां होगी नहीं यहां पर त तमिलाडू किरल वाले छेतर में यह सब में मिलते हैं सरदिर निर्गिली पहाड़ियों में पाया जाता है प्रश्ण नमर 29 साइलेंट वैली के चर्चिड होने का कारण क्या है वह आपको बताना है तो साइलेंट वैली पहली चीज की किस राजी में है दूसरी चीज यह चर जाता है साइलेंट वैली में इसलिए सबसे जाता चर्चित अस्तान असलेंट वंटी यह सांत काटी के रलाजी के उन्तिस वर्ग के मीचेतर में विस्तित है जो अपनी जय विविता हैं शदा वहरवनों के संक्षन के लिए प्रसिद्ध माने जाती है फूलों की घाटी उत्राखंड को करते हैं सी वाला विकल्प इसके साथ हमारा सई हो जाए गां प्रूलों के घाटी एक राष्टी उद्ध्यान है जोकी उत्राखंड राज के पौडी गडवाल चेतर में अवस्तित है सांत घाटी अवस्तित है कहां अवस्तित है वू आपको बताना है सही हो जाएँगा प्रश्न नमर 32 ऊष्ण कटिवंधी आध्र शाधा वहार वण पाए जाते हैं कौन सी परवत सिंखिलाओं पर और आवली वाले या शिलांक वाले या सी वाली चेत्र वाले या प्राईदीपी वाले छेत्र तो किसमें मिलेंगे 32 का डी वाला विकलब से लेकर दच्छिण में यह फैला हुआ है कि प्रस्ट नमर डी है कि जीन अस्थानों पर सीत रितु स्विस्क और ग्रिश्म रितु में 200 से स्याधिक वार्षा होती उन चेत्रों में उश्रकटिबंदी आद्र सदावाहरवन पाये जाते हैं इस प्रकार के वन मुख्यत प्रा पहाड़ी ओं पर पाए जाते हैं तो हमने आपको बता है था कि नीलगिरी की पहाड़ी विकल्प तयाथा इसका सही हो जाए कि आगे चलते हैं और इसका यह वाला पहाड़ी की पहाड़ी पर प्रश्ट नमर 34 दिम्झित में से कौन साथा राजी स्वातूत रिशम उत रेशम उत्पादक के लिए फेमस ये राज्य करनाटक त्यान न किये गांग दिखें रेशम के कीड़े सवतूत की विरिच पर पाले जाते हैं भारत का करनाटक राजी सवतूत रेशम सारधिक उत्पादित करता है प्रश्ट नम्मर अब आ जाते हैं 35 गंगा बर्मपुत्र क किस विरिच की अधिक्ता के कारने से सुन्दर वन कहा जाता है तो किस वन की अधिक्ता के कारने इसको सुन्दर वन कहा जाता है तो वहां पर सुन्दरी विरिच सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं इसलिए इसको सुन्दर वन कहा जाता है सी वाला विकल्प इसका सई हो collective come membres सका है चंदन की लकडी के लिए प्रसिद्ध राज कौन सा है या पहाडी भी का वासकते हैं तो यह हमारा केरल राज में पड़ता है बी वाला वीकुर्प निलगरी की पहाडी वह फ्रेमस है तो केरल और तमिलादू में फैली हुई है वी वाला भी कल्प जो है 36 का सही हो जाएगा प्रश्ण के एक कोटिंग चंदन की लकडी के लिए प्रसिद्ध राज करनातक भी कलप देखती है।Ã्थी बोलत में तो में निलग्री की पहाड़ी केरल्बी में भी है तप्रैंस नाडु अब सबसे ज्यादा करनातक इसमें दिया गया है तो शी प्रश्च नमर 37 भारत की पर्मुक वनस्पती कौन सी है भारत में पर्मुक वनस्पती कौन सी है वह आपको बताना है प्रश्च नमर 37 का तो भारत की पर्मुक वनस्पती आपको पता है कि उश्ण कटे बंदी साधा बाहर पतजड़वन पाया जाते हैं तो वहीं नहोंगे य यह हमारा सही हो जाएगा प्रश्ट नमर 38 निम लिखित में से कौन सा राजी तेंदू पत्ते का मुख्य उत्पादक है तेंदू पत्ते का मुख्य उत्पादक कौन सा राग्य है वह आपको बताना है तो तेंदू पत्ते का मुख्य उत्पादक राजी कौन सा है तो वह हमार अमसी वाले भीकलप के साथ जा रहे है है अप्राइब 154 जो वन चक्रवाद делать के ओर ते करते हैं page one कौन से बाइब two for Decry it anti-mouse marche कारे करती है वे वन का एक नसी है वो आपको बताना है तो कौन से एप छा चक्रवात को कौन से वयं रोकेंगी जो लंबे-लंबे-लंबे-1 कोन से होँगे तो मैग्रू 1 होते हैं लंबे-लंबे समुंदर के किनारे बने डेल्टाई चैत्रों में पाय जाते हैं तो यह वर होते हैं उसका सही हो जाए दल्दरियों जो अर्भाटा वाले चेत्र में पाए जाने वाले वनों को मेगर वन करते हैं यह वन चक्रवातों के और उद्धों का कारे करते हैं त्यान रखेंगा कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट है उसको देख लेते हैं प्रित्मी पर विश्वत रेखा भूमत रेखा कि आसपास सारवधिक घने वन पाए जाते हैं यह तो आपको पता है पत्जहड और उष्ण कटिबंदी वाले चेत्र जो होते हैं वह वन पाए जाते हैं बोजपत्र विच ह बंगार राजी में इसती थे तो पूचा आई गया था बांबय हाई गशनी तेल से संबने थे यह तरी हैं इस रि़्पादर यूशन आजगारी में आए तो पूछ द्वी दियान लखेगा रानी गंज कोईले के खान पछमी बंगाल में इसती थे रानी गंज जो है यह द् सब्सक्राइब करते हैं इसなた vidya अशय्य को लाइग करेंगा सेयर करेंगा subscribe करेंगा chance चले दोस्ती विडियो को समात करते हैं थैंको थैंकू भार वाचिंग विडियो कि